तो दोस्तों इस समय की पहले बड़ी अपडेट हम आपके सामने रखते हैं। और देखिए दोस्तों आपका जो रिजल्ट है वो जारी हो चुका है। और देखिए यहाँ पर आपका पेपर 1 का नंबर शो कर रहा है, पेपर 2 का नंबर, ये दोस्तों यहाँ पर नंबर शो कर रहा है। और यहाँ पर देखिए दिखा है कि कितने क्वेश्चन आपने सही किया है, कितने क्वेश्चन आपने यहाँ पर देखिए रॉन्ग है मतलब गलत किया है, और कितने क्वेश्चन आपने छोड़ दिया था। सबको दोस्तों यहाँ पर डिटेल दी गई है, रैंक की डिटेल दी गई है, जनरल रैंक दोस्तों यहाँ पर ये शो कर रही है, स्टेट रैंक, ठीक है, और एलिजिबल फॉर काउंसलिंग। तो गाइस आपको इस रिजल्ट को डाउनलोड कैसे करना है पूरा प्रोसेस हम आपको बताएंगे मात्र 2 सेकंड में। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर कॉपी करके रखा है सिर्फ आपको पेस्ट करना पड़ेगा, पासवर्ड भी कॉपी पेस्ट करिए तो 2 सेकंड में भी आप अपना रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल में दोस्तों कैसे डाउनलोड करना है रिजल्ट के लिए सिर्फ dledresult.com। तो गाइस हमने आपके लिए कमेंट बॉक्स में लिंक दे रखा है। तो चलिए दोस्तों पहले हम पूरा प्रोसेस आपको बता देते हैं कि आपको अपना रिजल्ट डाउनलोड कैसे करना है। तो गाइस ये बड़ी खुशखबरी है, आपका रिजल्ट आ चुका है। तो चलिए पहले पूरा प्रोसेस देख लीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन या कंप्यूटर में गूगल ओपन कर लेना है और देखिए सर्च क्या करना है, deledresult.com। जी हाँ दोस्तों, dledresult.com इस वेबसाइट का नाम आप याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि दोस्तों बीएड करें डीएलएड करें इस वेबसाइट की जरूरत आपको पड़ेगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे होंगे DElEd result 2021, आपको इसको सिंपल सा ओपन कर लेना है। और यहाँ पर आप देखिए UP BEd 2021 entrance result download पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सारा कुछ लिंक दिया गया है, हमें एंट्रेंस का रिजल्ट ही डाउनलोड करना है। और देखिए दोस्तों बीएड का जो रिजल्ट है आ चुका है, तो इसका दो लिंक है वो एक्टिवेट हो चुका है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर 3 लिंक दिए गए हैं, आप किसी भी लिंक से बीएड का रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों डाउनलोड करके हम आपको पहले दिखा देते हैं। सबसे पहले आपको अपना दोस्तों क्या करना है, लॉगिन आईडी डालना है, उसके बाद पासवर्ड, ठीक है। तो जो भी दोस्तों आपका पासवर्ड है उसको आपको फिल कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, आपको लॉगिन करना है। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन करेंगे, ठीक है, तो ये दोस्तों आपका पेज खुल जाएगा जहाँ पर एप्लीकेशन डिटेल्स होगी, एप्लीकेशन प्रिंट, एडमिट कार्ड और स्कोर कार्ड। हमें दोस्तों सिंपल था स्कोर कार्ड पर क्लिक कर लेना होगा। और देखिए यहाँ पर लिखा है क्लिक here to download. जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हियर पर, ये दोस्तों देखिए डाउनलोड हो चुका है। अब चलिए इसको हम ओपन करके आपको दिखाते हैं। तो ये दोस्तों आपके सामने ये रहा स्कोर कार्ड। जी हाँ दोस्तों, सबसे ऊपर आपको यहाँ पर देखिए रोल नंबर शो करेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर, कैंडिडेट का नाम, father's name, mother's name, mobile number, date of birth, ये सब कुछ, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों देखिए करेक्ट जो आपने कहा मतलब करेक्ट रिस्पॉन्स रहा वो 45 क्वेश्चन पेपर 1 में, और जो रॉन्ग आपने किया वो 33 इन्होंने किया है, ठीक है। Not attempted 22 question इन्होंने छोड़ दिया था। तो गाइस कुल मिला के इनको जो टोटल नंबर मिले हैं वो मिले 68 नंबर। उसके बाद पेपर 2 में यहाँ पर यह था 45 क्वेश्चन को इन्होंने भैया ठीक है रिस्पॉन्स किया सही सही, और 37 क्वेश्चन को गलत कर दिया और 18 क्वेश्चन को छोड़ा, तो यहाँ पर नंबर हुए 65 नंबर। तो कुल मिला के दोस्तों इनके जो नंबर बन रहे हैं टोटल वो 133.333, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों देखिए रैंक डिटेल में क्या लिखा गया है, तो जनरल के दोस्तों जो रैंक बन रही है वो 2,09,701 और ओबीसी की जो इनकी रैंक बन रही है 96,424। और देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि एलिजिबल फॉर काउंसलिंग, ठीक है, यहाँ पर लिखा गया है कि ये काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है। और देखिए एक बात और आपको बता दें, कभी कभी दोस्तों अगर आपके में ऐसा नहीं शो कर रहा है तो डायरेक्ट एडमिशन का एक प्रोसेस होता है, ठीक है। अगर कॉलेज में आपकी सीटें खाली रहेंगी तो आपको डायरेक्ट एडमिशन के थ्रू एडमिशन दे दिया जाएगा, ठीक है। तो काउंसलिंग का ये मैटर है। अब अगला प्रोसेस काउंसलिंग का हमारा शुरू होगा, तो जल्दी जल्दी दोस्तों आप लोग अपना रिजल्ट डाउनलोड कर लीजिए। कोई दिक्कत आ रही हो तो कमेंट करिएगा। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड।